Hello everyone, welcome to REC academy. आज हम फिर से डिस्कस करेंगे आपके साथ एक तीसरा आयोग <clears throat> जिसका नाम है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। इसके पहले वीडियो में हमने महिला राष्ट्रीय महिला आयोग और राष्ट्रीय उपभोक्ता न्यायालय के बारे में वीडियो बनाए थे। ये दो आयोग थे, ठीक है। इसके बाद ये अगला आयोग है, नेक्स्ट कमीशन। ये MPPSC प्री और मेंस दोनों से रिलेटेड है, दोनों को कवर किया जाएगा प्री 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 और मेंस के पर्सपेक्टिव से। तो बात करते हैं भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, जवाबदेही एवं अधिकार, ठीक है, ये सिलेबस का पार्ट है। तो इसके बैकग्राउंड की अगर बात करें तो ये एक सांविधिक निकाय है, ठीक है। सांविधिक निकाय, सांविधिक निकाय वो निकाय होता है जो किसी एक्ट के द्वारा बनाया जाता है, ठीक है, किसी एक्ट एक्ट द्वारा पारित किया जाता है, उसको हम सांविधिक निकाय कहते हैं, ठीक। इसका कार्य <clears throat> यह है कि प्रतिस्पर्धा को संतुलित बनाए रखना और किसी भी संस्था की एक संस्था का एकाधिकार ना होने देना, यानी कि जो क्या नाम है इसके, competitive commission of India है जो, ठीक है, सीसीआई। तो इसका जो काम है वो क्या है कि प्रतिस्पर्धा को संतुलित बनाए रखना, ठीक है, कंपटीशन को बैलेंस रखना और किसी भी संस्था की मोनोपोली को ना होने देना। यानी कि इसका गठन, यानी कि इसका गठन कब किया गया था, तो ये किया गया था इसका प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 के तहत, ठीक है। एक कॉम्पिटिटिव एक्ट लाया गया था 2002 में, तो ये लागू हुआ था 2003 से, लेकिन इसने रिप्लेस किसको किया है, जो प्रतिस्पर्धा अधिनियम 2002 का, इसने रिप्लेस किया है एमआरटीपी एक्ट था, ठीक है, एमआरटीपी एक्ट था इसके पहले। तो उसका जो एमआरटीपी का फुल फॉर्म है, ये लिखा the monopolies and restrictive trade practices act 1969। इसको, इस एक्ट को रिप्लेस किया है किसने, प्रतिस्पर्धा अधिनियम एक्ट 2002 ने, ठीक है, इसको रिप्लेस किया है। तो ये कभी कभी पूछ लेता है, ठीक है, एमआरटीपी एक्ट 1969 का। तो अब इसकी हम कार्य की अगर बात करें, इसकी कौन कौन से कार्य हैं, तो कार्य, पहला कार्य तो यही है कि प्रति, जो प्रतिस्पर्धा है, यदि कंपटीशन है, उस पर प्रतिकूल प्रभाव जो डालने वाले फैक्टर्स हैं, जो कारक हैं या व्यवहार हैं, कार्य व्यवहार है, उनको रोकना और उनको समाप्त करना, ठीक है, किसी भी तरीके की अव्यवस्था को ना होने देना, उपभोक्ताओं यानी कि कंज्यूमर जो है उनके हितों की रक्षा करना, उनको किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो, उनको माहौल में प्रोवाइड करना, एक प्रकार का प्रतिस्पर्धा वाला माहौल होना चाहिए उनके लिए, ठीक है। ये मोनोपोली वाला जो वो है नहीं चलेगा, ठीक है इसमें। तो देश में जो निष्पक्ष एवं स्वस्थ प्रतिस्पर्धा का माहौल तैयार करना और जिससे भारतीय अर्थव्यवस्था को, ठीक है, अर्थव्यवस्था का तेजी एवं तेजी से एवं समावेशी इंक्लूसिव एक जो डेवलपमेंट है वो हो सके, ठीक है, अर्थव्यवस्था का, भारत की अर्थव्यवस्था का तेजी से और समावेशी विकास हो सके। तो इनकी जो, इनके जो कार्य है कि ये प्रतिस्पर्धा जो है का माहौल देगा और भारतीय अर्थव्यवस्था को प्रमोट करेगा, ठीक, और आर्थिक संसाधनों का जो कुशल उपयोग देगा, ठीक है, उपयोग उपयोग के उद्देश्य के साथ प्रतिस्पर्धा नीतियों को लागू करेगा। ऐसी नीतियों को लाएगा जिससे कि जो आर्थिक संसाधन है उनका कुशल ठीक हो सके, ठीक। अब अगला जो कार्य है वो है भारतीय अर्थव्यवस्था में प्रतिस्पर्धा प्रतिस्पर्धा का जो कल्चर को प्रमोट, उसको प्रमोट करना, बढ़ावा देना, ठीक है, प्रतिस्पर्धा संस्कृति को बढ़ावा देना भारतीय अर्थव्यवस्था में, ये इस आयोग के काम कार्य है, ठीक है। तो प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने के लिए सभी हितधारकों जो स्टेक होल्डर्स हैं और उनके स्टेक होल्डर्स के बीच प्रतिस्पर्धा के लाभों के बारे में जानकारी जानकारी का प्रसार जो कम जो कम प्रतिस्पर्धा जो हितधारक हैं, तो जो हितधारक हैं जो यहाँ पर निवेश करते हैं या आते हैं या कंपटीशन करते हैं, उनको प्रतिस्पर्धा से जो लाभ होते हैं उनकी जानकारी इनको देगा, ठीक है, ताकि और ज़्यादा प्रोत्साहित हों या उनको प्रोत्साहित करेगा, ठीक। तो ये उसके कार्य थे किसके, प्रतिस्पर्धा आयोग के। अब हम बात करेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में कि इसका स्ट्रक्चर क्या था, ठीक है। स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो यहाँ पर एक अध्यक्ष होता है, one chairperson and six other members होते हैं, ठीक है, छः छः एक सात लोग होते हैं इसमें, और भी हो सकते हैं। ये किसके द्वारा अपॉइंट होते हैं, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट होते हैं, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा। ये एक अर्धन्यायिक बॉडी है, ठीक है, निकाय है अर्धन्यायिक, और ये इसके जो सदस्य होते हैं वो परमानेंट होते हैं, ठीक है। अब इनका एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या है, एलिजिबिलिटी इनकी क्या होगी, तो जो ज़्यादा जो चेयरपर्सन है, ठीक है, जो चेयरपर्सन है और या और भी कोई सदस्य है, प्रत्येक सदस्य जो छः ठो, ठीक है, एवरी अदर मेंबर्स क्वालिफाई होनी चाहिए एज अ जज ऑफ हाई कोर्ट के रूप में, ठीक है, ये लेवल होना चाहिए उनका, हाई कोर्ट के जज के रूप में इनको क्वालिफाइड होना चाहिए, तब ये जाके उसके अध्यक्ष और सदस्य बन सकते हैं, ठीक है। और या फिर इनको स्पेशल नॉलेज होना चाहिए, विशेषज्ञ होने चाहिए विषय के, ठीक है, या प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होना चाहिए, पंद्रह साल का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होना चाहिए, किसमें, इंटरनेशनल ट्रेड है, इकोनॉमिक्स है, बिजनेस है, और भी वेरियस जो फील्ड है उनका उन पे एक्सपीरियंस होना चाहिए। और यहाँ पर एक प्रकार से जो केंद्र सरकार का ओपिनियन है वो भी वैल्यू करता है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट का ओपिनियन भी वैल्यू करता है यहाँ पर इसके इनके अपॉइंटमेंट में, ठीक। तो ये इनकी जो कंपोजिशन था, और यहाँ पर ये है इनके वर्तमान अध्यक्ष, ठीक है, क्या नाम है वर्तमान अध्यक्ष का, अशोक कुमार गुप्ता, ये है प्रतिस्पर्धा आयोग अध्यक्ष हैं, ठीक, वर्तमान अध्यक्ष हैं, ठीक। तो ये रहा आपका वीडियो, रहा आपका वीडियो, को बहुत कुछ जानने को मिला, को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। एक एक करके पॉइंट्स नोट, एक एक करके पॉइंट्स नोट बहुत काम देंगे, मेंस में बहुत काम देंगे। प्री दोनों के, दोनों के, दोनों को देखकर बनाए गए ये वीडियो, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए, इस वीडियो पर तब तक के लिए, इस वीडियो पर तब तक के लिए थैंक यू.